हाय गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी moong dal kachori, वो भी इंस्टेंट। क्या ये पॉसिबल है? आप यही सोच रहे होंगे। तो आज मैं एक ख़ास ट्रिक यूज़ करूंगी जिससे कचौरियाँ चुटकियों में बन जाएगी। वैसे तो सभी जानते हैं कि moong dal की कचौरी बनाना एक टाइम टेकन प्रोसेस है, लेकिन इसे बनाना बहुत इजी है। कोई भी आपको मेहनत और मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है और सबसे पहले ऐड करूँगी मैदा, यानी कि all purpose flour. तो मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी टोटल मेज़रमेंट में मैदा ले लिया है, यानी कि दो कप हमें ऐड कर लेना है। ये तकरीबन हाफ़ के जी है। तो पहले हम इसे ऐड कर लेंगे और साथ ही साथ हम नमक ऐड करेंगे। तो मैंने नमक यहाँ पर वन टीस्पून लिया है। आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग नमक ऊपर नीचे कर सकते हैं। और बस यहाँ पर ऐड करेंगे अजवाइन। मेज़रमेंट में यह हाफ़ टेबल स्पून है, ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम ऐड करेंगे घी, जो कि बेस्ट होता है। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेज़रमेंट में सिक्सटी एम एल घी है। तो बस अब सारे आटों को यहाँ पर रब करते हुए मिक्स कर लेना है और एक मोइन तैयार कर लेना है। जैसे ये सॉफ्ट होना शुरू हो जाए और बाइंड होना शुरू हो जाए, बस आप समझ लीजिएगा, तभी ऐड करेंगे हम इसमें पानी। तो पहले इसका मोइन तैयार कर लेंगे। सारे आटों को हम अच्छे से रब करेंगे ताकि जितनी भी घी है इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। आप जितना अच्छे इसका मोयन तैयार करेंगे उतने खास्ता हमारा कचौड़ी बनके तैयार होगा। तो ये कुछ इस तरीके से बाइंड होना शुरू हो जाएगा। तो आप समझ लीजिएगा कि इसका मोयन एकदम से तैयार है, एकदम सॉफ्ट है। तो बस इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करते हुए आप इसे बाइंड करेंगे। एक बार पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर ऐसा कुछ होगा ना कि बहुत ज़्यादा पानी डाल देंगे और वो चिपचिपी सी हो जाएगी। तो हमें एक स्टिफ डो तैयार करना है। तो कुछ इस तरीके से डो को तैयार कर लेंगे और एक दो पंच इसमें लगा देंगे। कचौरियों का जो आटा गूंदता है वो थोड़ा स्टिफ होता है, यानी कि सख्त होता है, मुलायम नहीं होता है। इस बात का ख्याल रखिएगा। और एक स्मूथ सा एक डो तैयार करके हम साइड पे इसे रख देंगे ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट के लिए रेस्ट पर। और चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ। moong dal kachori बनाना एक टाइम टेकन प्रोसेस है, लेकिन इतना इजी है कि बस इरादा करो और ये moong dal kachori झटपट से बना के तैयार कर लो। ये इतना इजी है। तो मैंने यहाँ पर मूंग दाल की जो पैकेट मिलती है ईज़िली हमें कोई भी जनरल शॉप पे मिल जाएगी। तो बस मैंने वो चार पैकेट ले लिए दस दस वाली, और उसे मैंने इस तरीके से डाल दिया है एक बाउल में। अब हमें डालना है इसमें सौंफ, जो कि वन टेबल स्पून भरकर है। इसकी टेस्ट कचौरियों में बहुत अच्छी आती है, तो आप इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा। ये मोटी वाली सौंफ है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर हींग ऐड किया है। वन फोर्थ कप हींग का इस्तेमाल करेंगे। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर डाला है, जो कि वन टीस्पून है। और साथ ही साथ हम डालेंगे चाट मसाला, जो कि हाफ़ टी स्पून है। और इसी के साथ जाएगा काला नमक, जो कि वन फोर्थ टी स्पून है। नमक थोड़ा ही ऐड करेंगे क्योंकि मूंग दाल में भी नमक काफ़ी होता है। और साथ ही साथ कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, जो कि हाफ़ टी स्पून है। आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिक्सी जार में इसको ट्रांसफ़र कर लेना है। कम क्वांटिटी है तो आप जो छोटी वाली जार होती है वो यूज़ कीजिएगा। और इन सारी चीज़ों को हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। बिना पानी ऐड किए हुए हमें इसे ग्राइंड करना है बहुत थोड़े देर के लिए, जस्ट टू और थ्री सेकेंड के लिए इसे हम चलाएंगे, क्योंकि हमें इसे दरदरा ही पीसना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, नहीं तो फिर टेस्ट वैसा नहीं आएगा। तो आप बस दरदरा ही इसे पीस लेंगे और एक कप में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे।
तो आपने देखा इसकी स्टफिंग कितनी जल्दी तैयार हो गई। कोई भी दाल वाल आपको भिगोने की ज़रूरत नहीं है, बस सिंपली मूंग दाल आ रहा है और इसे ग्राइंड कर लेना है। तो इसके टेक्सचर्स मैं एक बार चेक कराती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो मैंने यहाँ पर डो को रखे हुए बीस से पच्चीस मिनट हो गए हैं। अब इसके छोटे छोटे से पेड़े निकाल लेने हैं। तो यहाँ पर टोटल मेरे तीस कचौरियाँ बन के तैयार हुई थी। मैंने छोटे छोटे से पेड़े निकाल लिए और अब इसे रोटी की तरह ही बेलना है। बहुत ज़्यादा आप इसमें आटा का यूज़ नहीं कीजिएगा, बस एक आप फ्लैट सरफेस पे डालिएगा और इसे बेल लेना है बस रोटी की तरह। और इसकी जो थिकनेस है वो थोड़ी सी आप थिक रखिएगा, बहुत ज़्यादा आप थिक नहीं कीजिएगा। और इसे बहुत बड़ा बेलना नहीं है, बस तीन से चार डायमीटर में हमें इसे बेल लेना है। अगर आप बेलन नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपने हाथों की मदद से इसे फैला लेंगे, लेकिन बेलन यूज़ करना ज़्यादा मेरे लिए कन्वीनियंट है तो मैं बेलन ज़रूर यूज़ करती हूँ। तो आप भी बेलन से ही इसे बेल लीजिएगा। तो अब स्टफिंग चलिए स्टफ़ कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून भरकर जो मूंग दाल की मिक्सचर है उसे मैं इसमें स्टफ़ करूँगी। स्टफिंग बहुत ज़्यादा भी नहीं रखना और बहुत कम भी नहीं, एक टेबल स्पून सफिशिएंट है इस कचौरी के लिए। तो बस हम इसे सेंटर पे इस तरीके से इकट्ठा कर लेंगे और साइड साइड पे थोड़ा थोड़ा पानी अप्लाई करते हुए इसे मोमोज़ का एक शेप दे देंगे, यानी कि प्लेट्स बैठा करके इस कचौरियों को तैयार करना है। बहुत बड़ा इसका साइज़ नहीं होता, ये छोटी छोटी सी कचौरियाँ होती है। तो बस हमें इसे मोमोज़ की प्लेट्स की तरह बैठाना है और छोटे छोटे से कचौरियों को तैयार कर लेना है। इसे अच्छे से लॉक कर दीजिएगा ताकि जब ये तेल में जाए तो खुले नहीं। तो थोड़ा सा हम सेंटर पे प्रेस कर देंगे हाथों से और बस इसे अच्छे से लॉक कीजिएगा, इस बात का ख्याल रखिएगा, यानी कि अच्छे से इसे पैक कर लेना है। तो एक कचौड़ी तैयार है। हम बाकियों के भी कचौड़ियों को ऐसे ही तैयार कर लेंगे। जब हम कचौरियों को लॉक कर देंगे और एक कचौरी का शेप दे देंगे, उसके बाद बेलन बिल्कुल नहीं लगाइएगा, नहीं तो फिर क्या होगा ना कि जो स्टफिंग है वो बाहर निकलने लगेगी। तो जस्ट जैसे ही मैंने इसे लॉक किया था मोमोज़ की तरह, बस उतना ही रखना है और उसके बाद हमें बेलन का यूज़ नहीं करना है। तो बाकियों की भी कचौरी हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी अप्लाई करेंगे और इसे लॉक कर लेंगे। पानी अप्लाई करने से जो है ना वो अच्छे से चिपक जाएगी और तेल में जाने के बाद खुलेगी नहीं। अच्छा, मैं एक मज़े की बात बताती हूँ, जब आप एक दो कचौड़ी बना लेंगे तो आपको कचौड़ी बनाने में काफ़ी मज़ा आएगा। वैसे ही मुझे भी बहुत मज़ा आ रहा था, मैं जल्दी जल्दी स्टफ़ कर रही थी और अपनी कचौड़ियों को तैयार कर रही थी और मैंने टोटल थर्टी कचौड़ी को कंप्लीट किया बनाकर। काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये, आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने सारी कचौरियों को तैयार कर लिया है और इसे अब रखेंगे एक साइड पर और एक साइड पे हम इसके तेल फ्राई करने के लिए तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर धारा रिफाइंड तेल का यूज़ किया है। कचौरियों को हमें डीप फ्राई करना है तो बस तेल गरम कर लेंगे, बहुत तेज़ तेल गरम नहीं करना है, आपको एकदम मीडियम ही तेल गरम करना है। कचौरियाँ जो फ्राई होती है बहुत तेज़ तेल में फ्राई नहीं होती है, जो तेल का टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए। तो बस मैं यहाँ पर कचौरियों को तेल में शामिल कर रही हूँ। मैंने टोटल सात से आठ कचौरियाँ एक बार में डाली है और इस बात का ख्याल रखिएगा ओवरलैप नहीं कीजिएगा, यानी कि एक पे एक नहीं डालिएगा।
और इसे जब डाल देंगे तो एक से दो मिनट तक आप टच नहीं कीजिएगा। आप देखेंगे खुद ब खुद ये कचौरी ऊपर आनी शुरू हो जाएगी। और सारे टाइम के लिए जो फ्लेम होगा वो लो पर ही होगा, क्योंकि कचौरियाँ जब फ्राई होती है वो लो फ्लेम पर होती है। आप हाई पे कभी भी कचौरियाँ फ्राई नहीं करेंगे। और जब हम लो फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे तो टाइमिंग जो लगती है वो पंद्रह से सोलह मिनट लगेगी टोटल टाइमिंग आपको कचौरियाँ फ्राई करने में। आप धीरे धीरे देखेंगे कि कचौरियाँ फूलती जा रही है और काफ़ी खास्ता बन रही है, ये काफ़ी खास्ता फ्राई हो रही है। तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है इसे फ्राई करना, लेकिन इसकी रिज़ल्ट आउटस्टैंडिंग है। जब ये फ्राई होती है ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प होती है। तो हमारी कचौरी यहाँ पर फ्राई हो चुकी है और देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी लग रहा है। तो मैं लास्ट में आपको चेक कराऊंगी कि कितना क्रिस्पी बनता है। तो यहाँ पे सारी कचौरी हमारी फ्राई हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर इसमें एक बहुत ही एडिशनल चीज़ ऐड करूँगी, बहुत ही टेस्टी, जो कि है मिर्ची। मैंने इसे स्लिट करके फ्राई कर लिया था और आप स्लिट करके ही इसे फ्राई कीजिएगा, नहीं तो ये तेल में जाने के बाद चटकने लगती है। तो बस यहाँ पर हमारी खास्ता कचौरी, moong dal kachori एकदम तैयार है। मैं इसकी क्रिस्पीनेस एक बार आपको चेक करा देती हूँ, ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। तो आप एक बार इसकी क्रिस्पीनेस देख लें। आप यकीन माने जब मैं इस वीडियो की वॉइस ओवर कर रही थी तो मेरे मुंह में पानी आ रहा था। ये काफ़ी टेस्टी है और पसंद आने वाले स्नैक है। मेरे घर में ये सबको को बहुत पसंद आती है और बस एक दिन में ये फिनिश भी हो जाती है। तो आप इसे स्टोर कर सकते हैं। कोई भी अगर सडन मेहमान आ जाए और आपका मन करे ये बनाकर खिलाने का, या फिर आप कहीं दूर सफ़र में जा रहे हो या आपके बच्चे हॉस्टल में रह रहे हो, तो आप ये ज़रूर बना कर दीजिएगा। ये स्टोरेबल भी है, आप इसे विदाउट फ्रीज़ स्टोर भी कर सकते हैं। पाँच से छः दिन, एक हफ्ते तक आप इसे ईज़िली स्टोर कर सकते हैं। ये काफ़ी टेस्टी, काफ़ी क्रिस्पी और बहुत पसंद आने वाला स्नैक है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अपनी फ़ीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा कि आपकी moong dal kachori कैसी बनी। आप इस तरह से स्टोर भी कर सकते हैं। और बस मेरी अगर ये recipe आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल Tasty Mealshindi को like share and subscribe करें। और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। Take care to all of you. Bye.